चाराग घुटाले में लालू प्रसाद यादव को सबसे बड़ी सजा चाराग घुटाले तो नहाद होके उनके पीछे ही पड़ गया है अब उसके चौथे मामले में लालू प्रसाद यादव को 14 साल की सजा सुनाई गई है ये मामला चारा घुटाले के दुमका कोशागार से जुड़ा हुआ है इसके अलावा लालू पर साथ लाख रुपय का जुर्माना भी लगाया गया है। जुर्माना नहीं देने पर एक साल की सजा और भुगतनी पड़ेगी। चारे घुटाले से जुड़े मामले में लालू को मिली इस सबसे बड़ी सजा है। CBI के विशेश नियाधी शिवपाल सिंग ने दुमका कोशागार से गवन मामले में लालू को IPC की विभिन धाराओं के तहर साथ साल कैद की सजा सुनाई है। ये दोनों सजाएं एक के बाद एक चलेंगी और इस तरीके से लालू प्रसाद को कुल 14 वर्ष की सजा होगी। इसके अलावा उन पर 33 लाख रुपे का यानि की कुल 7 लाख रुपे का जुर्माना भी लगाया गया है। चारा घुटाले के दुमका कोशागार से 3 करोड 13 लाख रुपे के गवन के मामले में 31 लोगों के खिलाफ CBI की विशेश अदालत ने लालू समेत 19 लोगों को दोशी करार दिया। वहीं पूर्व मुख्य मंत्री जगनात मिश्व, पूर्व विधायक धोभगत, पूर्व सांसर जगदीश शर्मा, पूर्व मंत्री विद्या सागर निशाद और पूर्व विधायक आरके राणा के समेत 12 लोगों को सबूतों के अभाव में बरी करने का आदेश दिया गय लालू प्रसाद यादों बहुत चर्चित चारा घुटाला मामले में यहां की बिर्सम उंडा जेल में सजा काट रहे हैं CBI की विशेश अदालत ने दुमका कोशागार से अवेद निकासी से जुड़े मामले में अपना फैसला 5 मार्च को स्रक्षित कर लिया था यह मामला दिसमबर 1995 से जनवरी 1996 के बीच दुमका कोशागार से 13 करोड 13 लाख रुपे फर्जी तरीके से निकालने पर दर्ज हुआ था हम दर्शकों को यह बता दें कि 4 घुटाले से जुड़े पहले मामले में वर्ष 2013 को लालू प्रसाद को 5 वर्ष की सजा सुनाई गई थी और दूसरे मामले में उन्हें 23 दिसमबर 2017 को दोशी ठहराया गया था और उसके बाद 6 जन्वरी को 3.3 साल की कैद की सजा सुनाई गई थी तीसरे मामले में उन्हें यह चाईबासा कोशागार से अवैद निकासी के लिए 24 जन्वरी को दोशी ठहराया गया था और 5 साल की सजा सुना दी गई थी लालू के खिलाफ चारा घुटाले के मामले में 6 केस दर्श हैं जिनमें से 3 मामलों में सजा सुनाई जा चुकी है और इस बार वाला ये फैसला 4 मामले का था यानि इससे ये साफ कहा जा सकता है नियालले के घर देर है लेकिन अधेर नहीं दोशी चाहे कोई भी हो एक आमनागरिक या कोई वियाईपी वो सालाखों के पीछे जरूर होगा तो चलिए इसी के साथ मुझे दीजे इजासत जल्द ही फिर हाजर होंगे ऐसी खास खबर के साथ तब तक के लिए नवस्कार